Hello students, Surface Chemistry का लेक्चर नंबर फाइव हमने चार लेक्चर कंप्लीट कर लिए और इन चारों लेक्चर की जो आपको वीडियो है वो हमारे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी। तो जिन्होंने अभी तक पहली चार वीडियो नहीं देखी है वो पहले चार वीडियो देखें, उसके बाद ही लेक्चर नंबर फाइव डिस्कस करें। ठीक है, अगर हम आज के लेक्चर की बात करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि जिन बच्चों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ऐप पे हमारा चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो वो ज्वाइन कर सकता है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम ऐप पे सीधा सर्च बार में Smile Education के नाम से सर्च करोगे तो भी आपको ये चैनल मिल जाएगा। और वहाँ पे किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप उस चैनल के एडमिन को आप मैसेज करके अपनी प्रॉब्लम बता सकते हो। आज हम बात कर रहे हैं preparation of colloidal solution. Colloidal solution की प्रिपरेशन क्या है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रिपरेशन ऑफ Lyophobic सॉल्यूशन। और लायोफिलिक की तो करनी ही क्या है, क्योंकि लायोफिलिक इसलिए नहीं करते कि लायोफिलिक को प्रिपेयर करना कोई मुश्किल काम नहीं है। क्यों नहीं है मुश्किल है? क्योंकि लायोफिलिक जो सॉल्यूशन होता है उसमें क्या था, डिस्पर्स फेज है, great affinity for dispersion medium. Disperse phase और डिस्पर्सन मीडियम के बीच में अच्छा लगा होता है, केवल उनको मिक्स करने की जरूरत होती है। मिक्स करते ही वो कंबाइन हो जाता है, सॉल्यूशन बन जाता है, तो हमें उसके लिए कोई मेथड की जरूरत नहीं है। बट Lyophobic बनाने के लिए आपको अलग-अलग मेथड से गुजरना पड़ता है, जिनमें से दो मेथड आपके मेन है। First is the dispersion method and second is the condensation method. Dispersion method में क्या होता है, जो पार्टिकल होता है उनका साइज है कोलाइडल साइज होता है। अब कोलाइड्स क्या होते हैं बच्चों, जो आपके पास है सॉल्यूशन के अंदर अगर सॉल्यूट का पार्टिकल है, सॉल्यूट का जो पार्टिकल है उसका साइज है वन नैनोमीटर से लेकर वन थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में आ जाए तो उसको कोलाइड्स बोलते हैं, और उस सॉल्यूशन को हम कोलाइडल सॉल्यूशन बोलते हैं। फिर से सुन लीजिए, अगर हम कोई सॉल्यूशन बना रहे हैं और उस सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट के पार्टिकल का साइज वन नैनोमीटर से लेकर वन थाउजेंड नैनोमीटर की रेंज में आ जाता है, इनके बीच में आ जाता है, तो उनको बोलते हैं हम कोलाइड्स। तो कोलाइड्स और इस सॉल्यूशन को हम क्या बोलेंगे, कोलाइडल सॉल्यूशन। ठीक है, तो जो इनका हमें पार्टिकल लिया उनका साइज क्या होगा, बड़ा होगा कोलाइडल रेंज से, यानी इसका साइज वन थाउजेंड नैनोमीटर से बड़ा होगा। तो Dispersion method के अंदर इनको हम छोटा कर लेंगे, तोड़ लेंगे, और इनका जो तोड़ के जो छोटे पार्टिकल बनाएँगे वो हमारे किसकी रेंज में आ जाएँगे, कोलाइड्स की रेंज में आ जाएँगे। कौन सी रेंज में आ जाएँगे बच्चों, कोलाइड्स की रेंज में आ जाएँगे। जबकि Condensation method में क्या होते हैं, जो पार्टिकल होते हैं उनका साइज वन नैनोमीटर से छोटा होता है, उनको हम इकट्ठा करेंगे, जोड़ेंगे और जोड़ के अगर हम साइज ले आते हैं कोलाइडल रेंज में तो उसको हम कौन सा बोलेंगे, Condensation method बोलेंगे। यानी Dispersion method में तोड़ने का काम करते हैं, तोड़कर हम क्या करते हैं, बड़े से छोटा बनाते हैं, जबकि Condensation में हमें जोड़ने का काम करते हैं, उससे हम जिनका साइज है वन नैनोमीटर से छोटा होता है, यानी जो colloids का रेंज है साइज की उससे कम होता है और जोड़कर हम उस colloids की रेंज में लेके आते हैं, तब वो मेथड Condensation method कहलाता है। जबकि अगर हमें बड़ा है, उसका साइज वन थाउजेंड नैनोमीटर से बड़ा है, तब हम उसको तोड़कर colloids की रेंज में लेके आते हैं, उसको हम बोलते हैं Dispersion method. ठीक है, Dispersion method में सबसे पहले हमारे पास आता है Mechanical dispersion method. पहला कौन सा आता है, Mechanical dispersion method. इस तरह से इसका एक अरेंजमेंट होता है। यहाँ देखिए ये अरेंजमेंट है, इसको हम बोलते हैं कोलाइडल मील। क्या बोलते हैं बच्चों, एक कोलाइडल मील, यानी जो सिस्टम बना होता है और इसमें क्या करते हैं हम सस्पेंशन। मैंने क्या बोला अभी, बोला तोड़ने का काम करते हैं, जिनका साइज है वन थाउजेंड नैनोमीटर से बड़ा होता है, और बड़ा होता है इसका मतलब वो कौन सा होता है, सस्पेंशन होता है। सस्पेंशन से हम कौन सा बनाते हैं, कोलाइडल सॉल्यूशन बनाते हैं। कौन सा बनाते हैं, कोलाइडल सॉल्यूशन है बनाते हैं। आई बात समझे। ये ठीक उसी प्रकार का काम करता है बच्चों जैसे घर में आपने आटा चक्की देखी होगी, है ना, जिसमें क्या होते हैं, दो ये पत्थर के बने होते हैं। अभी ये पत्थर के नहीं है, मैं बताऊंगा किसके हैं, ये पत्थर के नहीं है, बट इसमें हमारे जो आटा चक्की होती है उसमें पत्थर के बने होते हैं। और हम इसमें क्या करते हैं, ऊपर से इनके बीच में यहाँ क्या करते हैं, इन दोनों के बीच में हम क्या लेके आते हैं, जैसे वीट लेके आते हैं, गेहूँ लेके आते हैं, गेहूँ के पार्टिकल इनके बीच में आएंगे और जैसे ही गेहूँ के पार्टिकल इनके बीच में आएंगे तो जब ये रोटेट करेंगे तो आपके पास रोटेट करने के कारण इनका वीट का साइज क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है। तो ठीक वैसे ही ये आपका जो Mechanical dispersion method है उसमें काम होता है। इसमें क्या होता है, ये टू मेटल डिस्क लगी होती है, और कौन से मेटल की होती है, या हम कह सकते हैं कि एलोय फॉर्मेशन कह सकते हैं इसको, स्टील, स्टील की बनी हुई प्लेट होती है और इन स्टील की प्लेट को हम इलेक्ट्रिक मोटर की सहायता से अपोजिट डायरेक्शन के अंदर मूव कराते हैं। दोनों प्लेट को अपोजिट डायरेक्शन के अंदर मूव कराएंगे with a very high speed seven thousand revolution per second. ठीक है, तो आपके पास इस तरह से इसका जो रोटेशन का स्पीड है वो ज़्यादा होगा और इनके बीच में जो यहाँ से एरो दिखा रखा है, इनके बीच में हम क्या लेंगे, micro size particle plus dispersion medium लेके आएंगे। यानी कहने का मतलब है सीधी सीधी भाषा में कहें तो सस्पेंशन लेके आएंगे। सस्पेंशन सॉल्यूशन में क्या होता है, डिस्पर्शन मीडियम तो होता ही होता है, जबकि उनके अंदर जो सोल्यूट होते हैं उनका साइज वन थाउजेंड नैनोमीटर से बड़ा होता है। तो जैसे इसको हम लेके आए, इन दोनों प्लेट के बीच में लेके आएंगे, तो जब ये प्लेट में आने, प्लेट के बीच में आने के बाद क्या होंगे, माइक्रो साइज पार्टिकल हैं वो उनका साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। जैसे आटा चक्की के अंदर है गेहूं का होता है, वैसे इनका साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, और जिनका साइज है वन थाउजेंड नैनोमीटर से बड़ा था वो वन थाउजेंड नैनोमीटर से कम आ जाएगा। अगर वन थाउजेंड नैनोमीटर से कम आ गया, इसका मतलब ये कोलाइडल की रेंज में आ गया। इसलिए ये जो मेथड है वो कौन सा मेथड है, Mechanical dispersion method है। तो इस तरीके से भी हम क्या प्रिपेयर कर सकते हैं, Lyophobic सोल प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए Electro dispersion method. इस मेथड के द्वारा हम गोल्ड, सिल्वर और प्लेटिनम के कोलाइड सॉल्यूशन बना सकते हैं। गोल्ड, सिल्वर और प्लेटिनम के कोलाइडल सॉल्यूशन है बना सकते हैं। इसमें क्या करना है आपको, ये दो आपको मेटल प्लेट रोड लेनी है, सॉरी प्लेट नहीं रोड लेनी है, जिसका आपको बनाना है। जैसे गोल्ड का बनाना है तो मैं गोल्ड की प्लेट ले लूँगा, प्लेटिनम का बनाना है तो प्लेटिनम की प्लेट ले लेंगे। ठीक है, इनमें इसके जो आपके पास जो ये रोड है उस रोड को हम क्या करेंगे, हाई वोल्टेज सोर्स से कनेक्ट कर देंगे। क्या कर देंगे बच्चों, हाई वोल्टेज सोर्स से कनेक्ट कर देंगे। और अगर हम बात करें इसके अंदर, तो जो बिल्कुल अंदर है जहाँ पे हमने रोड को डिप कराया है वहाँ है deionised water plus trace of alkali metals. ठीक है, और बाहर रखा है हमने आइस बाथ। ठीक है, इसमें क्या होता है, जैसे ही दो मेटल को रोड को नज़दीक लेके आते हैं, हाई वोल्टेज सोर्स होती है, तो यहाँ पे दोनों को आपस में टच कराने पर एक इंटेंस हीट जनरेट होती है। यहाँ पे मतलब इलेक्ट्रिक आर्क बनती है, इसलिए इसका दूसरा नाम ब्रेडिग आर्क मेथड है। वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चों ये मेथड। इंटेंस हीट पैदा होती है, जिस इंटेंस हीट के कारण जो आपके मेटल के पार्टिकल हैं वो वेपराइज हो जाते हैं। मेटल के पार्टिकल क्या होते हैं, वेपराइज होता है हो जाते हैं, और वेपराइज होने के कारण उनका साइज बहुत छोटा हो जाता है। बट वो छोटे छोटे जो वेपर हैं उनको आइस बाथ जो है, ये जो हमारे पास आइस है यहाँ पे, तो ये जो आइस है ये उनको क्या कर लेती है, कंडेंस कर लेती है। क्या कर लेती है बच्चों, कंडेंस कर लेती है, वापस उनको जोड़ देती है, और जोड़ के कौन सी रेंज में ले आती है, वन नैनोमीटर से लेकर वन थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में ले आती है। तो उसको हमें कौन सा Dispersion method बोलते हैं, Electro dispersion method बोलते हैं। इसमें वैसे दोनों ही काम होते हैं बच्चों, पहले टूटते हैं और फिर जुड़ते हैं। मतलब पहले डिस्पर्शन होता है और फिर क्या होता है, Condensation होता है। जैसे ही आपके पास है ये इन इलेक्ट्रोड को हम नज़दीक लेके आए, जब इंटेंस हीट जनरेट हुई तब क्या हुआ, डिस्पर्शन हुआ। तब क्या हुआ बच्चों, डिस्पर्शन हुआ, इनके मतलब मेटल के वेपर बन गए थे। और बाद में हमने आइस बाथ से मेटल वेपर को कंडेंस किया था, उनको इकट्ठा किया था, जोड़ा था, इसलिए Condensation method भी लगा है। तो इसमें दोनों होते हैं वैसे तो, तो पहले डिस्पर्शन होता है, इसलिए इसको डिस्पर्शन की कैटेगरी में रखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है, बहुत बार एग्जाम में आता है, वेरी इंपॉर्टेंट Peptization. नेक्स्ट कौन सा टॉपिक है बच्चों? Peptization. Peptization में क्या करना है, आपको फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रीसिपिटेट लेना है। कौन सा? ऐसा नहीं कि दो दिन पहले ही बना के छोड़ दिया, ऐसा नहीं होगा। जिस टाइम आपको बनाना उसी टाइम, इसलिए फ्रेशली प्रिपेयर्ड है पीपीटी लेने हैं, प्रीसिपिटेट लेने हैं, उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर देना है। तो जो आपके पास सॉल्यूशन बनेगा वो सॉल्यूशन कौन सा बनेगा? कोलाइडल सॉल्यूशन बनेगा। ध्यान से सुनिए, peptization the process in which freshly prepared precipitate is mixed in electrolyte to form a colloidal solution and this process is known as peptization, and the electrolyte which is used to prepare the colloidal solution is known as peptizing agent. जो हमने यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट यूज किया है उस इलेक्ट्रोलाइट को हम क्या बोलेंगे? पेप्टाइजिंग एजेंट बोलेंगे बच्चों। क्या बोलेंगे? पेप्टाइजिंग एजेंट। आई बात समझें? तो जो फ्रेशली प्रिपेयर्ड पीपीटी और इलेक्ट्रोलाइट को मिक्स करके जो कोलाइडल सॉल्यूशन बनाने का जो प्रोसेस है वो Peptization कहलाता है, और इसमें जो इलेक्ट्रोलाइट यूज करते हैं वो इलेक्ट्रोलाइट पेप्टाइजिंग एजेंट कहलाता है। देखिए जैसे मैंने क्या यहाँ पे लिखो, लिखा नीचे precipitated natural ferric hydroxide particle है, और इसके अंदर ऐड क्या कर दिया, F E C L three electrolyte add कर दिया। तो क्या था बच्चों, F E, F E O H three ये आपका पीपीटी था, और इस पीपीटी के अंदर हमने F E C L three electrolyte add कर दिया। तो क्या होगा बच्चों, जो आपका ये जो F E O H three होगा, यहाँ लिख देता हूँ थोड़ा सा समझना इसको, F E O H three होगा, इसके चारों ओर F E three positive ion इसके ऊपर है एडजॉर्ब हो गए, इस तरह से इनके सरफेस पे चिपक जाएँगे, और इनके साथ चिपकने पर इनका जो रेंज है वो रेंज किसमें आ जाएगा पास है, किसमें आ जाएगा बच्चों, ये कोलाइड की रेंज में आ जाएगा। किसकी रेंज में आ जाएगा? कोलाइड्स की रेंज में आ जाएगा। तो इस मेथड को हम क्या बोलेंगे, Peptization बोलेंगे बच्चों। ठीक है, इसमें आपको दो ही चीज़ें जरूरत होती है, एक पीपीटी की जो आपका फ्रेशली प्रिपेयर्ड होना चाहिए, और दूसरा इलेक्ट्रोलाइट, दोनों को मिला देना बस है, और आपके पास क्या मिल जाएगा, कोलाइडल सॉल्यूशन मिल जाएगा। और जो आप यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट यूज करते हो उनको हम बोलते हैं पेप्टाइजिंग एजेंट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए Peptization में ही जैसे आपका प्रीसिपिटेट हो गया फेरिक हाइड्रोक्साइड और पेप्टाइजिंग एजेंट हो गया फेरिक क्लोराइड। तो फेरिक हाइड्रोक्साइड के ऊपर क्या बना था, एफ ई थ्री पॉजिटिव। मैंने ये बताया ना, ये जो आपका फेरिक हाइड्रोक्साइड था इसके चारों ओर क्या जुड़ गए थे, एफ ई थ्री पॉजिटिव जुड़ गए थे ना, ये तो बताया अभी। तो ये इस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। दूसरा ए जी सी एल प्रीसिपिटेट होगा अगर उस पर H C L peptizing agent है, मतलब है पेप्टाइजिंग एजेंट कुछ नहीं है बच्चों, अभी तो बताया आपको पेप्टाइजिंग एजेंट क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट होता है। क्या होता है, electrolyte. H C L electrolyte add किएँगे तो ए जी सी एल के ऊपर सी एल नेगेटिव जुड़ जाएगा। ठीक है, अब बात करें सी डी एस कैडमियम सल्फाइड पीपीटी पे एच टू एस डालेंगे तो इस पे sulphur two negative ion attached हो जाएँगे। बट लास्ट जो है मैंने हाईलाइट कर रखा है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, सीधा सीधा पूछेगा व्हाट इज कोलाइडन। जो हमारे पास ये कोलाइडन है ये क्या होता है, तो ये कुछ नहीं होता, it is the mixture of a night four percent, ये भी जान कर लो, four percent mixture of nitrocellulose in the mixture of ethanol and water. आप क्या करते हो बच्चों, फोर परसेंट नाइट्रोसेल्यूलोज लेकर उनको मिक्स करते हो एक मिक्सचर के अंदर, और मिक्सचर होता है एथेनॉल और वाटर का, तब उसको हम क्या बोलते हैं, कोलाइडियन बोलते हैं। और ये हमें पढ़ेंगे जब हम प्यूरिफिकेशन के अंदर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के द्वारा प्यूरिफिकेशन करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर है। तो प्यूरिफिकेशन के अंदर हम ये पढ़ने वाले हैं कि कोलाइडन का यूज कैसे किया जाता है, तो इसका हमें प्यूरिफिकेशन में यूज करेंगे। पर आपको पता होना चाहिए होता क्या है, तो कुछ नहीं है, ये मिक्सचर है किस किस का, फोर परसेंट नाइट्रोसेल्यूलोज का और एथेनॉल और वाटर का जो मिक्सचर होता है उसके अंदर आपको क्या करना होता है, मिक्स करना होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों Peptization, याद करेंगे। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, इसके लिए अगर मैं very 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 important बोलूँ तो गलत नहीं होगा। इसलिए इस टेबल को भी याद करें कि कौन इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट होता है और कौन इसके अंदर पीपीटी होता है। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखिए फिजिकल मेथड है। फिजिकल मेथड में हमारे पास है दो मेथड है, एक है एक्सेसिव कूलिंग और एक है चेंज ऑफ solvent. ठीक है, एक्सेसिव कूलिंग मतलब ठंडा कर दें, तो ठंडा करने से क्या होगा बच्चों, जिनके पार्टिकल यानी जो सॉल्यूशन के अंदर जो सॉल्यूट है और उन सॉल्यूट का साइज वन नैनोमीटर से छोटा है, तो जब हम उसकी बहुत ज़्यादा कूलिंग करेंगे ना तो पार्टिकल धीरे धीरे जुड़ना क्या कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे। जैसे बहुत ज़्यादा ठंडा कर दे आइस बन जाती है ना, वैसे ही आपके पास उसको ठंडा करेंगे तो पार्टिकल एग्रीगेट होना जुड़ना स्टार्ट कर देंगे और वो जुड़कर कौन सी रेंज में आ जाएँगे, कोलाइडल रेंज में आ जाएँगे, यानी वन नैनोमीटर से लेकर वन थाउजेंड नैनोमीटर की रेंज में आ जाएँगे। तो इस तरह से हमें क्या बना सकते हैं, कोलाइडल सॉल्यूशन बना सकते हैं। जैसे एच टू ओ प्लस ईथर की अगर एक्सेसिव कूलिंग की जाए तो कोलाइडल आइस बनता है, क्योंकि जो एच टू और ईथर के अंदर जो मिक्सचर होता है उसके अंदर जो एन मॉलिक्यूल के वाटर होते हैं वो एक साथ क्या हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, और इसी को हम कोलाइडल आइस बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, कोलाइडल आइस बोलते हैं। ये जो कोलाइडल आइस है, this is the example of the preparation of lyophobic solution by using the excessive cooling. ठीक है, एक्सेसिव कूलिंग करने से क्या होता है, जो इथर के सॉल्यूशन के अंदर जो हमने इथर और वाटर का जो सॉल्यूशन है उसके अंदर मान लीजिए एन मॉलिक्यूल वाटर के हैं, वो अलग-अलग ना होकर वो जुड़ जाएँगे और जुड़कर किसकी रेंज में आ जाएँगे, उनका साइज है पार्टिकल, इतने पार्टिकल वाटर मॉलिक्यूल के जुड़ जाएँगे कि उनका जुड़ने के बाद साइज वन नैनोमीटर से लेकर वन थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में आ जाएगा। आई बात समझ में? तो इसलिए ये आप एक्सेसिव कूलिंग का मेथड कर सकते हो। नेक्स्ट है आपके पास Change of solvent, change of solvent कैसे कर सकते हो? चेंज ऑफ solvent के लिए क्या चाहिए बच्चों? मान लो मेरे पास एक सॉल्यूशन है, ठीक है, उस सॉल्यूशन के अंदर सोल्यूट भी है और solvent भी है। अब मैं क्या करूँगा, ये मान लीजिए solvent वन है, अब मैं solvent टू लेके आऊँगा। कौन सा solvent लेके आऊँगा? टू। अगर पहले वाले solvent वन के अंदर सोल्यूट डिजोल्व होता है और वो सोल्यूट solvent टू के अंदर डिजोल्व नहीं होता है, तभी हम ये मेथड लगाएंगे चेंज ऑफ solvent. अब ध्यान से सुनना बच्चों मेरी बात है, मतलब कोई अगर सोल्यूट solvent के अंदर डिजोल्व होता है तो उसका साइज जो होता है ना वो बच्चों छोटा हो जाता है। उसका साइज कैसा हो जाता है? छोटा हो जाता है। जैसे आपने शुगर को वाटर में डिजोल्व करवाते हो, फिर मान लो शुगर को वाटर में डिजोल्व करवाए आपने, थोड़ा सा डिजोल्व करवा के आप देखते हो, मतलब इसमें शुगर रह गई कि नहीं रह गई, मतलब डिजोल्व हो गई कि नहीं हो गई, तो आप उसमें क्या देखते हो बच्चों, आपको नजर आता है कि शुगर तो अभी भी है पर उसका साइज जो है वो क्या हो गया है, छोटा हो गया है। फिर आप उसको थोड़ा सा और हिलाते हो, सॉल्यूशन बनाते हो और थोड़ा सा हिलाने के बाद फिर देखते हो कि अब डिजोल्व हो गई या नहीं हो गई है। आप फिर देखते हो कि साइज और कम हो गया है। इसका मतलब जो उसके अंदर सोल्यूबल होगा तो उसका साइज क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो अब अगर सोल्यूट है और प्लस solvent वन है, इसके अंदर जो सोल्यूट है solvent वन के अंदर तो डिजोल्व होता है, बट मैं इस solvent वन को रिप्लेस करवा दूंगा किससे, solvent टू से, और solvent टू के अंदर सोल्यूट डिजोल्व नहीं होगा, और डिजोल्व नहीं होगा तो उसका साइज कैसा होगा, बड़ा होगा, और कौन सी रेंज में होगा वो, कोलाइडल रेंज में होगा। जैसे एग्जांपल से देखिए, सल्फर के अंदर वाटर डिजोल्व नहीं होता है और ये कौन सा सॉल्यूशन बनाता है, सस्पेंशन। मैंने अभी बताया जिसके अंदर डिजोल्व नहीं होगा उसका साइज उतना ही रहेगा, बड़ा ही रहेगा, छोटा नहीं होगा। जो डिजोल्व होगा तभी तो साइज कैसा होगा, छोटा होगा। जबकि सल्फर और इथाइल एल्कोहल को डाल दें तो आपके पास सॉल्यूशन बन जाता है। सल्फर को और इथाइल एल्कोहल को डाल दे तो क्या बन जाता है, सॉल्यूशन। और इथाइल एल्कोहल को वाटर को डाल दे तो सॉल्यूशन बनना ही है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ये हो गया सोल्यूट, सल्फर क्या हो गया आपके पास है, सोल्यूट, और इथाइल एल्कोहल क्या हो गया आपके पास है, solvent वन हो गया। क्या हो गया, solvent वन, इसके अंदर डिजोल्व होता है। अब इसका साइज क्या है, छोटा है सल्फर का। अब इसको हम रिप्लेस करा दें किससे, solvent टू से, और solvent टू यहाँ पे क्या रहने वाला है हमारे पास है, वाटर रहने वाला है। जैसे इसमें वाटर डालेंगे और इथाइल एल्कोहल को रिप्लेस कर देंगे तो जो solvent फर्स्ट के अंदर तो सोल्यूट डिजोल्व हो चुका था, साइज छोटा था इथाइल एल्कोहल के अंदर, तो जैसे ही वाटर लेके आए तो सल्फर के मॉलिक्यूल आपस में जुड़ना स्टार्ट कर देंगे और आपस में जुड़कर कौन सी रेंज में आ जाएंगे, कोलाइड की रेंज में आ जाएंगे। तो उसको जो सॉल्यूशन तैयार होगा वो कौन सा हो जाएगा, कोलाइडल सॉल्यूशन हो जाएगा। इसलिए Condensation method में रखा गया है। तो जैसे ही हमने ये वाटर से रिप्लेस कराया तो एन मॉलिक्यूल जो सल्फर के हैं वो आपके पास क्या होंगे, इकट्ठे हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, यानी एन एस से एस एन मिल जाएगा, एक ही मॉलिक्यूल बन जाएगा और उनका साइज कोलाइडल साइज में आ जाएगा। तो चेंज ऑफ solvent से हम इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है।
अगर हम बात करें केमिकल मेथड के द्वारा, Condensation method में हमने फिजिकल मेथड कर लिया, एक्सेसिव कूलिंग और बाय चेंजिंग the solvent. अगर हम बात करें केमिकल मेथड में तो डबल डीकम्पोजिशन हो सकता है, Oxidation हो सकता है, रिडक्शन हो सकता है, चेंज ऑफ solvent अभी देख लिया है, और Hydrolysis भी हो सकता है। तो चार मेथड और पढ़ने हैं, पहला डबल डीकम्पोजिशन, दूसरा Oxidation, तीसरा रिडक्शन और चौथा Hydrolysis. तो चलिए इनको भी देख लेते हैं वन बाई वन। सबसे पहले डबल डीकम्पोजिशन की बात करते हैं। तो डबल डीकम्पोजिशन में क्या होता है बच्चों, जो आपका आर्सेनिक ऑक्साइड है और एच टू एस को ऐड करेंगे तो आर्सेनिक सल्फाइड जो सोल बनेगा, यानी सल्फर का कोलाइडल सॉल्यूशन बनेगा वाटर के अंदर है। तो ये जो मेथड है ये कौन सा कहलाता है, डबल डी का, क्योंकि जो आपका आर्सेनिक ऑक्साइड है वो अलग हो जाता है बच्चों किसमें, आर्सेनिक के अंदर है और प्लस है ऑक्सीजन के अंदर। आर्सेनिक पे कितना चार्ज होगा बच्चों, आर्सेनिक पे थ्री पॉजिटिव होगा और ऑक्सीजन पे कितना होगा, टू नेगेटिव होगा। इसी प्रकार है आपका एच टू एस भी डिकम्पोज होता है, एच पॉजिटिव के अंदर है और सल्फर है टू नेगेटिव के अंदर। अब अपोजिट वाले कंबाइन हो जाएंगे, एच पॉजिटिव है ऑक्सीजन टू नेगेटिव आपस में कंबाइन होकर क्या बना लेंगे, एच टू बना लेंगे। Sulphur two negative arsenic three positive ion, ये आपस में कंबाइन होकर क्या बना लेंगे, ए एस टू एस थ्री बना लेंगे। तो इसीलिए ये जो आपका A S two O three होता है ये स्मॉल साइज होता है सॉल्यूशन के अंदर, जबकि A S two S three बनता है वो कोलाइडल साइज में बनता है, यानी आपके पास कोलाइडल सॉल्यूशन है बन जाता है। तो ये था बच्चों डबल डीकम्पोजिशन है। आर्सेनिक ऑक्साइड भी डिकम्पोज होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड भी डिकम्पोज होता है, दोनों डिकम्पोज होते हैं फिर आपस में मिलते हैं, इसलिए इस मेथड का नाम क्या है, डबल डीकम्पोजिशन है। ठीक है, और छोटे साइज से, स्मॉल साइज से हम बड़ा बनाया है, इसलिए इस मेथड को हम क्या सा मेथड बोलते हैं, Condensation method बोलते हैं। कौन सा मेथड बोलते हैं बच्चों, Condensation method है बोलते हैं। इसी के अंदर नेक्स्ट पार्ट है रिडक्शन। इसमें जैसे ए जी एन ओ थ्री है, टेनिक एसिड के साथ रिड्यूस करेगा तो सिल्वर सोल बन जाएगा। गोल्ड का आपके पास एक साल्ट है, उसको टेनिक एसिड के साथ रिएक्शन कराया तो गोल्ड सोल बन जाएगा। तो ये आप क्या कर सकते हो, रिडक्शन करवा सकते हो। क्या करवा सकते हो बच्चों, रिडक्शन करवा के भी बना सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट है Oxidation. अब देखिए इसमें जैसे एक लिया एच टू एस और एक लिया एस ओ टू। इसमें आपको पता है अगर ट्रिक से करो जैसे इनऑर्गेनिक का, इनऑर्गेनिक ही चल रही है वैसे तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को आपस में कंबाइन किया, क्या बन जाएगा, एच टू ओ। अब क्या बच गए, सल्फर बच गए, ये सल्फर इकट्ठे हो जाएंगे और ये जो सॉल्यूशन बनेगा वो कोलाइडल रेंज में आ जाएगा। इसका मतलब थोड़ा सा देखा जाए एच टू एस से सल्फर बना है, हाइड्रोजन रिमूव हो गया, और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन क्या होती है, क्या होता है बच्चों, Oxidation है। या फिर आप देखो कि एच टू एस के अंदर ऑक्सीजन, हाइड्रोजन के अंदर ऑक्सीजन ऐड हो गया तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन क्या होती है, Oxidation है। यानी कहने का मतलब है ये कौन सा प्रोसेस हुआ है, Oxidation प्रोसेस हुआ है। कौन सा प्रोसेस हुआ है बच्चों, Oxidation प्रोसेस है हुआ है।
नेक्स्ट है Hydrolysis. Hydrolysis में क्या करते हैं, फेरिक क्लोराइड को वाटर के साथ रिएक्शन करेंगे तो एफ ई थ्री पॉजिटिव मिल जाएगा, प्लस में थ्री सी एल नेगेटिव मिल जाएंगे। और दूसरे कंपाउंड से हमें क्या मिलेंगे, एच पॉजिटिव है और ओ एच नेगेटिव मिलेगा। तो आपके पास H positive C L negative तो मिलकर क्या बना लेगा, एच सी एल बना लेगा। एफ ई थ्री पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव आपस में मिलकर क्या बना लेंगे, एफ ई ओ एच थ्री बना लेंगे। आपको मैंने लिखने का तरीका बताया हुआ है कि जो पॉजिटिव चार्ज वाले हैं उसको साइड बाई साइड लिखेंगे, जो चार्ज है उसके नीचे वो लिख लेंगे, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। याद आया कुछ? तो ये आपके पास फेरिक हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। इसको हम कौन सा मेथड बोलते हैं, Hydrolysis method है बोलते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम बच्चों प्यूरिफिकेशन पढ़ेंगे। आज हम इतना ही करेंगे। आज हमने प्रिपरेशन क्या कर लिया बच्चों, कंप्लीट कर लिया है। तो नेक्स्ट के अंदर हम प्यूरिफिकेशन पढ़ेंगे और आपको इसी तरह की वीडियो मिलती रहे तो इस चैनल को Subscribe कर लें। आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हो, तो अपने दोस्तों के साथ आप अब ये वीडियो क्या कर सकते हो, Share कर सकते हो और इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। Thank you बच्चों।